झारखंड राज्य को बेटर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए पाँच प्रमंडल में डिवाइड किया गया है। बहुत से ज़िले मिलके एक प्रमंडल का निर्माण करते हैं। तो झारखंड में पाँच डिवीज़न या पाँच कमिश्नरी है, जिसको हिंदी में हम प्रमंडल कहते हैं, और इन पाँच प्रमंडल में टोटल 24 ज़िले आते हैं। तो आज हम समझेंगे कि कौन सा जिला किस प्रमंडल में आता है, किस प्रमंडल का क्या हेडक्वार्टर है, और यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है झारखंड के हर एग्ज़ाम के लिए। तो देखिए, प्रमंडल के नाम कुछ इस प्रकार है। पलामू, इसमें तीन जिला है। कौन कौन सा? गढ़वा, पलामू और लातेहार। और इसका हेडक्वार्टर क्या है? मेदिनीनगर। नॉर्थ छोटा नागपुर, इसका हेडक्वार्टर है हजारीबाग और इसमें सात ज़िले हैं। कौन कौन से? चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, बोकारो, धनबाद और रामगढ़। फिर आइए संथाल परगना, ये सबसे बैकवर्ड प्रमंडल है, सबसे पिछड़ा हुआ, चाहे वो इनकम का मैटर हो, हेल्थ का मैटर हो या शिक्षा का मैटर हो। यहाँ पे छह ज़िले हैं, देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़ और जामतारा। अब आ जाइए नीचे, दक्षिण छोटा नागपुर, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? रांची। और इसमें कितने ज़िले हैं? पाँच। कौन कौन से? रांची, खूंटी, गुमला, सिमडेगा और लोहरदगा। और इसका हेडक्वार्टर रांची है, जो कि झारखंड का भी कैपिटल है। संथाल परगना का हेडक्वार्टर कहाँ है? संथाल परगना का हेडक्वार्टर है दुमका। फिर लास्ट में कोल्हान, ये सबसे नया प्रमंडल बना है, इसमें तीन ज़िले हैं, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसवां। अब देखिए दोस्तों, ऐसे तो नाम याद रखना काफी मुश्किल है, लेकिन हमने इसके लिए शॉर्टकट बनाया है और उम्मीद है आपको इससे फायदा होगा। खासकर नए स्टूडेंट्स को काफी प्रॉब्लम आती है ये याद रखने में कि कौन सा जिला कौन सा प्रमंडल में आता है। तो देखिए, झारखंड में टोटल पाँच प्रमंडल है, जैसा हमने डिस्कस किया, पाँच डिवीजन है और उनमें कौन कौन से जिले आते हैं ये हम डिस्कस करते हैं। और हमने इसके लिए शॉर्टकट बनाया है बस मजाक के पर्पज से, ताकि आपको आसानी से जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो याद रहें। तो देखिए, स्टार्ट करते हैं नॉर्थ छोटा नागपुर से। उत्तरी छोटा नागपुर सबसे बड़ा कमिश्नरी है, इसमें सात डिस्ट्रिक्ट आते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हजारीबाग। तो इसका एक्रोनिम बनाया है हमने C H G K R D B, यानी कि चंद्रशेखर जी कहते हैं रंग दे बसंती। सी से आपका चतरा हो गया, एच से आपका हजारीबाग हो गया, जी से आपका गिरिडीह हो गया, के से आपका कोडरमा हो गया, आर से आपका रामगढ़ हो गया, डी से आपका धनबाद हो गया और बी से हो गया बोकारो।
फिर नेक्स्ट दक्षिण छोटा नागपुर, यानी कि साउथ छोटा नागपुर, इसका जो हेडक्वार्टर है वो रांची है और इसका हमने बनाया है कि आर एस विस्की लेने के बाद जी के कुछ ज़्यादा ही निकलता है। आप देखते ही हैं लोग पीने पाने के बाद कुछ ज़्यादा ही खुद को सुपर इंटेलिजेंट समझने लगते हैं। तो आर से आपका क्या हो गया? आर से आपका रांची हो गया, एस से हो गया सिमडेगा, एल से हो गया लोहरदगा, जी से हो गया गुमला और के से हो गया खूंटी। फिर आइए पलामू प्रमंडल में, इसमें तीन जिले हैं, ये इजी है। एलपीजी, एल से लातेहार, पी से पलामू, जी से गढ़वा। गढ़वा एकमात्र जिला है झारखंड का जिसका बॉर्डर लगता है यूपी से। अभी हम ये देखेंगे अगली वीडियो में कि कौन से जो जिला है उसका बॉर्डर किसके साथ लगता है। फिर आइए नेक्स्ट प्रमंडल कमिश्नरी जो है वो है कोल्हान, ये सबसे नया प्रमंडल है। और एक चीज, पलामू का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पलामू का हेडक्वार्टर है मेदिनीनगर। अब आइए कोल्हान, कोल्हान में तीन जिले हैं, इसका हमने बनाया है पश्चिम से पूरब तक। पी से हो गया पश्चिमी सिंहभूम, एस से हो गया सरायकेला खरसावां और पी से हो गया पूर्वी सिंहभूम। फिर लास्ट जो प्रमंडल है वो है संथाल परगना, ये सबसे बैकवर्ड कमिश्नरी है, इसमें छह जिले हैं, इसका हेडक्वार्टर दुमका है और इसका हमने बस मजाक के पर्पज से बनाया है। डीएसपी जी जो है वो पार्टी में डीजे बन जाते हैं, तो डी से हो गया दुमका, एस से हो गया साहेबगंज, पी से हो गया पाकुड़, जी से हो गया गोड्डा, फिर डी से हो गया देवघर और जे से हो गया जामतारा। फिर से एक बार देख लें, उत्तरी छोटा नागपुर का हमने बनाया है सीएचजी कहते हैं आरडीबी, मतलब चंद्रशेखर जी कहते हैं आरडीबी। सी से चतरा, एस से हजारीबाग, जी से गिरिडीह, के से कोडरमा, आर से रामगढ़, डी से धनबाद, बी से बोकारो। दक्षिण छोटा नागपुर का हमने बनाया है आरएस पीने के बाद लोग ज्यादा ही जी के बोलते हैं। आर से हो गया रांची, एस से सिमडेगा, एल से लोहरदगा, जी से गुमला, के से खूंटी। पलामू का तीन जिला लातेहार, पलामू और गढ़वा। कोल्हान का पश्चिम से पूरब तक पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, पूर्वी सिंहभूम। और संथाल परगना का डीएसपी जी जो है वो पार्टी में डीजे भी बजा, डीजे भी बन जाते हैं। तो डीएसपी का हो गया दुमका, साहेबगंज, पाकुड़, जी से हो गया गोड्डा, डी से देवघर और जे से जामतारा। अब आइए थोड़ा डिटेल में जानते हैं। उत्तरी छोटा नागपुर, नौ छोटा नागपुर, सात जिले हैं और इसका हमने क्या बनाया है, सीएचजी के आरडीबी यानी कि चंद्रशेखर जी कहते हैं रंग दे बसंती। सी से चतरा हो गया, बहुत ही बैकवर्ड प्रमंडल है। एच हजारीबाग ये हेडक्वार्टर है और डेवलप है। गिरिडीह ये भी बैकवर्ड है, नक्सलाइट प्रभावित।
गिरिडीह और चतरा खासकर जो है नक्सलाइट प्रभावित हैं। के से कोडरमा, यहाँ माइका है, माइका की वजह से पूरे विश्व में फेमस है, इसको माइका कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहते हैं। रामगढ़, यहाँ भी इंडस्ट्रियल यूनिट है। धनबाद तो अपने कोल माइंस के लिए पूरे विश्व में फेमस है और बोकारो जो है बोकारो स्टील प्लांट के लिए और अपने एजुकेशन के लिए फेमस है। जो पांच प्रमंडल हैं उसमें आप कह सकते हैं कि सबसे डेवलप प्रमंडल जो है वो है उत्तरी छोटा नागपुर, नॉर्थ छोटा नागपुर। कोल्हान प्रमंडल, ये सबसे नया प्रमंडल है और इसका हेडक्वार्टर क्या है? इसका हेडक्वार्टर है चाईबासा। इसमें तीन जिले हैं, इसके जिलों के हमने बनाया है पश्चिम से पूरब तक। पी से हो गया पश्चिमी सिंहभूम, इसका हाल बहुत खराब है। एस हो गया सरायकेला खरसवां, ये थोड़ा बहुत डेवलप है। और पी से फिर हो गया पूर्वी सिंहभूम, ये कह सकते हैं कि सबसे डेवलप जिला है पूरे झारखंड का। यहाँ पे जमशेदपुर है, जहाँ पे जमशेदपुर है, फिर आपका आदित्यपुर है जहाँ पे टाटा टेलको के यूनिट्स हैं, साथ ही साथ और भी ढेर सारी कंपनियां हैं। इस वजह से यहाँ पे इनकम अच्छा है लोगों का, हेल्थ अच्छा है, एजुकेशन बढ़िया है। साथ ही साथ यहाँ जादूगोड़ा भी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा यूरेनियम का भंडार है। संथाल परगना, ये झारखंड का सबसे बैकवर्ड प्रमंडल या डिवीजन है। इसमें छह जिले आते हैं और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दुमका। इसका हमने जो एक्रोनिम बनाया है वो ये है कि डीएसपी जी जो है वो पार्टी में डीजे भी बन जाते हैं। तो आपका डी से दुमका, ये उपराजधानी है झारखंड की, बैकवर्ड ही समझिए। साहेबगंज बहुत बैकवर्ड है, लेकिन यहाँ पे अभी सेकेंड मल्टी मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन किया गया है, तो उम्मीद है आने वाले सालों में ये एरिया काफी डेवलप होगा। पाकुड़, झारखंड का सबसे बैकवर्ड जिला जो है वो पाकुड़ है। फिर जी से गोड्डा, ये भी बैकवर्ड में ही काउंट होगा। देवघर, यहाँ पे बाबा नगरी है, टूरिज्म की वजह से यहाँ थोड़ा ठीक ठाक है। जामतारा अगेन बहुत बैकवर्ड। दक्षिणी छोटा नागपुर, साउथ छोटा नागपुर, इसमें पांच जिले आते हैं और ये भी बहुत ज्यादा नक्सल प्रभावित है, इसको भी आप बैकवर्ड में ही काउंट कीजिए। बस रांची एक्सेप्शन है, रांची जो है कैपिटल है, इसलिए वहां पे काफी इंडस्ट्रीज हैं, बिजनेस है, वहां पे इनकम, हेल्थ, एजुकेशन काफी अच्छा है। सिमडेगा नक्सल प्रभावित है, लोहरदगा नक्सल प्रभावित है, लेकिन लोहरदगा में बॉक्साइट के खदान है, यहाँ पे एल्युमिनियम अच्छा मिलता है। गुमला में भी एल्युमिनियम मिलता है, खूंटी भी बैकवर्ड है। तो इसका हमने बनाया है आरएस पीने के बाद, आरएस लेने के बाद जीके बहुत स्ट्रांग हो जाती है।
इसको प्लीज दूसरे सेंस में ना ले दोस्तों, हमने बस मजाक के पर्पज से और आपको आसानी से याद रखने के चक्कर में बनाया है। तो उम्मीद है दोस्तों अब आपको जो है ये याद रखने में कि कौन सा जिला किस प्रमंडल में आता है काफ़ी आसानी होगी और इसको ठीक से करना है। ये जो जीके है ये आपको आने वाले सेवन टू नाइन JPSC, झारखंड सचिवालय, झारखंड दरोगा, झारखंड टेट सभी में हेल्पफुल साबित होगा। तो दोस्तों मेहनत होगी, जीत होगी। All the best and thank you.